European country में जाना है हमें cleaning की job, हमें hotel की job, हमें construction की job लेनी है हमारे पास इतनी education है तो कौन सी एसी country है जहां पर हमें आसानी से work permit मिल जाता है वहां पर हमारे जैसे Indian लोग मिल जाते हैं और ऐसी कौन सी rich country है जहां पर Euro मिलता है तो आज एक country के बारे में है Malta, Malta आज की जमाने में बहुत European country की जो में Malta Indians के लिए बहुत famous destination होती जा रही है और अब बात करने वाले हैं कि बहुत कौन कौन सी ऐसी agencies हैं, agencies दुनिया में बहुत सारी हैं, इंडिया में बहुत सारी हैं लेकिन उसको ढूरना, उसको search करना यह हमारा काम है, तो आज ऐसी एक agencies में आपके तीन agencies लेके आया हूँ, जहां से आप apply कर सकते हो, उनसे call कर सकते हो, उन्टे contract कर सकते हो, जैसे भी vacancies होती हैं तो आपको वहां से email आगा, और Malta से ऐसे ऐसे YouTube पर वीडियो जली हैं कि काफी ब सच है, बिना agency के भी Malta जाया सकता है, कोई भी country जाय सकता है, अगर आपको employer आपको hire करता है, तो वैसे mostly जो jobs होती है, अगर आप किसी website से apply, company की website से, अगर आप email को mail करते हैं, अगर उनको लगता है, तो Skype interview फिर आपको visa देते हैं, फिर आपको VFS में जाना पड़ता है, फिर VFS में appointment लेके, visa आता है, फिर आप वहाँ जाके, Malta में जाके, आप अपने fingerprints, थंप्रिंट, जो भी उनका medical वगेरा होता है, वो चीजे होती है, तो ऐसी employer को ढूनने के लिए, आप agencies, जो है third party का का काम करती है, तो कौन कौन सी agencies, more than thousand agencies Malta में हैं, जो आपकी help कर सकती है, अब दीरे दीरे एक वीडियो में पूरी agencies को नहीं discuss कर सके, तो थोड़ी थोड़ी agencies, अब देखो ऐसा कि आपको एक बार resume send नहीं करना है, आपको बहुत बार resume हर company में, हर agencies में send करना है, ताकि आपको जल्दी से जल्दी interview हो सके, और आपकी आगे की process हो सके, तो अगर हम तीन agencies की बात करें, तो पहले number पर जो है, agencies बहुत सारी है, लेकिन जो इस तीन agencies में मैंने पहले दूसरे तीसरे में categorize करी है, लेकिन Malta की jobs के लिए बहुत सारी agency है, इंडिया में काफी agencies है, उनके ओपर भी दीरे दीरे वीडियो आएगी, पॉलेंड के ओपर वीडियो आएगी, इंगापूर, Malaysia है, तो इस तरह की जो vacancies है, वो मेरे channel पर जाके आप देखोगे, तो आपको मिल जाएगे, लेकिन आज की जो है, अगर आपसे मेरी छोटी सी request, अगर आपने अभी तक मेरे channel को share, subscribe नहीं करा, please like, share, subscribe, और ये video जादा से जादा share कर देखो, ताकि हाँ, और ल से है, और इनका जो contact number है, वो भी इनकी website के तुरू आपको मिल जाएगा, अब दूसरे number पर मैंने जो रखी है, वो है Malta recruitment agencies, दूसरे number पर ये employment agency, बलाजान Malta में है, screenshot आ रहा है, इनकी website पर भी जाके आप इनको call कर सकते हैं, तीसरे number पर मैंने रखी है, vacancy center, VC जिसे बोलते ह इनका जो office है, vacancy center की website, screenshot आ रहा है, इनको phone कर सकते हैं, तो तीन जो websites मैंने बता ही, एक group में, अगर आप इनको जाके contact करेंगे, M recruitment agencies, इनकी website भी है, Malta international recruitment agencies, इनकी भी website है, इनकी phone number है, screenshot पर आते रहेंगे, आपको देखने हैं, और vacancy center, तो आज के ये ही, तीन agencies के नाम बता है आप यहां से contact करें, इनको phone करें, और कुछ न कुछ आपका procedure, आपको वद्दे को ऐसा होसला नहीं गवाना है आपको, ऐसा नहीं कि एक agency से apply कर आपका reply नहीं आरा, तो job नहीं मिलेगी, आपको बहुत सब्सक्राइब करना है, इंडिया में हो, इंडिया की भी agency से try करो, Malta क आपका job, कहीं ना कहीं, facebook groups, बहुत सारे, अगर आप चाहते हो, facebook group में बहुत सारे वीडियो आए, वो भी आएंगे in future में, लेकिन आज की जो तीन वीडियो, तीन agencies मैंने बताए, I hope so, आपको वीडियो अच्छी लगे, कि वीडियो अच्छी लगे, लाइक से subscribe, thank you for watching this video.